क्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प दूसरा है आपका उद्देश के आधार पे और तीसरा है आपका आकार के आधार पे कितने टाइप सब कम्प्यूटर होते हैं, उद्देश के आधार पे कितने कम्प्यूटर होते हैं, और मेकेनिजम, उनकी कार प्रणाली के आधार पे कितने प्रकार के कम्प्यूटर होते है तो सबसे पहले नम्मर पर आएंगे हम टाइप ओपूटर सिस्टम का पहला प्रकार है बेस्ट ऑन मेकेनिजम उनके कार प्रणाली के आधार पर आपके कंप्यूटर जो है तीन प्रकार के होते हैं पहला एनलोग कम्प्यूटर दूसरा डिजिटल कम्प्यूटर और तीसरा है आपका हाइब्रेड कम्प्यूटर एनलोग कम्प्यूटर वह कम्प्यूटर होते हैं जो बहुत एक मात्राओं को नापने या मापने नापना मापना एगी चीज़ हो गई बहुत एक मात्राओं को मापने के काम में आते हैं वो क्या होते हैं आपके एनलोग कम्प्यूटर होते हैं एनलोग कम्प्यूटर वे कम्प्यूटर होते हैं जो बहुत एक मात्राओं जैसे दाब, तापमान, टेंपरेचर, लेंद, उचाई, लंबाई, उचाई, आधी को माप कर उनके परिणाफ उंकों में क्या करता है व्यक्त करता है, ये कम्प्यूटर किसी राशी का परिमाप तुनना के आधार पर करते हैं अब इसका मैं आपको एक्जामपर बताय दे रहा हो सकता है, आपको ऐसे समझ में ना आया, आप देखोगे, आप मार्केट में सबजी लेने कुछ आओ, तो आप जो तराजू देखते हूं, एक साइड उन्होंने क्या रख लिया, बजन रख लिया, बेट रख लिया, और तराजू को पकड़ा, और आपकी क्या करती, तुलना करती है, तुलना कर रहा है, तो कहीं न कहीं क्या है, वो कम्प्यूटर ही है, ठीक है, इसके बाद आप आओगे डिजीटल कम्प्यूटर, तो डिजीटल कम्प्यूटर आपके ऐसे कम्प्यूटर होते हैं, जो आपकी इसका आपको इसका आपको थैंप्रेचर ना अपना हैं ताफ्मान ना ए मरकुरी वाला थर्मश्रेशावीन ना लिद्र एनवाग हो गया डिजीटल कौन सा हो गया आजकल जो थर्मोमीटर आ रहा है और अंकॉमेट्स आप माना आता है घड़ी देख लो सुई और काटे वाली घड़ी है वो एनलोग है नमबर वाटी है वो डिजीटल ठीक है इसके बाद आप आगे बढ़ जाओ यह नेक्स्ट आपका एक्जाम्पिल क्या है इसमें लुक्त एनलोग और डिजीटल अब डिजीटल में आप बजन वाली मशीन बेट करने वाली मशीन उती है तो आप खड़े होते हो अंदर एक चख्री भूंती है वो एनलोग खड़े होगे डारेक्ट आपका अंकों में तिक है एनलोग ऐसे जो बहुत एक मात्रा हो फिजीकल क्वांटिटी को नापते हों और डिजीटल ऐसे जो जीरो और एक के फॉर्म में करना करके अंकों के आधार पर करना करके आपको देदें अब हम आएंगे हाइब्रेड कम्प्यूटर पे हाइब्रेड कम्प्यूटर अगर आप देखोगे तो बेस्ट आप पे लाए आपके पैट्रोल पंपी जो पैट्रोल भरने की मशीन होती है और आप बोलोगे कि भाई सौर रॉपय का पैट्रोल डालो जहां आपको नंबर देख रहा है वह वह गए डिजीटल कम्प्यूटर अब जैसे जो व्यक्ति व पैट्रोल भर्पके माले को या जो माले का उसको पैस से देगा चौक तो उसमें भी एक मेटल लगा रहता है उसको कहा जाता है अनलोग अब कौन सा में सरो데 अलुक कि आपको बताये का आपके नंबर वाला लॉक देखा है नंबरवाला लॉक देखा के तीन G fautine Rock कि साइकेल में कहीं पर भी ऐसा लॉग नहीं देखा प्रीफ केस तूट केस वगरा में कभी नहीं देखा है अब लॉग आपने देखा होगा याद नहीं आ रहा है इस ट्रैप के लॉग देखे होंगे कभी ना कभी जिसमें नंबर मिला आती है धग्यूं नोग यह तो नौनल मोर्मल के ऐसे ही आपको आलाते हैं तो यह लौकोneं में जया होता है अधैना मेap Canadians स्पीडो मीटर होता है तो न जाता ऑप स्पीड होता है मिल मीटर होता है धरता जरू इस वे और यह प्रसे से कलो मीटर पे या उतेश के आधार पे computer दो प्रकार्गे होती है पहला है आपका special purpose computer दूसरा है आपका general purpose computer जनरल परपस computer आपके ऐसे computer होते हैं जो सामान उफ्योग के लिए बनाये जाते हैं आपके घरों में जो computer रखे हुए हैं वो जनरल परपस computer होते हैं कीवोड हुआ माउस हुआ मॉनिटर हुआ CPU हुआ computer बन गया टाइप बेंग कर लिए गेम खेल लिया गाना सुन लिया मूवी देख लिया आपके आवश्यक्ता का काम कर लिया वो क्या हो गया कुछ हैटर टाइ इसके लिए बनाए गए हों ठीक है विशेश उत्ते इसके लिए बनाए गए हो मतलब आज बारे सोगी आज ऐसी हमाई चलेंगी उसकी गणना करेंगी आज दूप निकलेंगी या मौसम में क्या है बादत छाय रहेंगे वो मौसम की गणना करना है computer ही करता है वो गणना यह होते हैं special purpose computer ऐसे computer जो को यह पर्टीबुलर काम करने के लिए बनाए गए हो मौसम में ग्यान में सैटलाइट को चलाने में यातायात को कंट्रोल करने में traffic light होती है हरी हो गई चले गई लाल हो गई रुप गई वो भी computer ही है उसमें भी सेट है कि इत्ते सेकेंड के लिए डा रोबोट चोरह रहा हैं वहां है पूरे traffic को अंधे को करता है रोबोट करता है जिदर से रुपना अधर आईसे हो गया जिदर जाना ऐसे कर दिया तो वह रोबोट क्या करना है पूरे ट्राफिक को सीब्स कर दिया आता है आड कंट्रोल के लिए हो गाया मेडिकल फिल्ड में भी कंप्यूटर आ रहे हैं मेडिकल चिकेस्ता की लिए ओपियोग कर रहे हैं तो भी इस्पिशल परपास हैं सब आपके एरदाम फिर यहां पर लेखे हुए हैं अंत्रिक्ष विख्यान में मौसम विख्यान में उपग्रह संचलन सेटलाइट को चलाने में अनुसंधान एवं सोथ रिसर्च एंड डेवलप्मेंट यातायात नियंत्रा क्रसी विख्यान ठीक हैं इसके बाद आप आओगे चिकेस्ता के चेत्र में यह आपकी इस पेचर इस क्या गया है इसके बाद हम आएंगे बेश्ट ऑन साइज आकार के आधार पे आपके कंप्यूटरों को पांच प्रकारते क्या गया है डिवाइड किया गया गया सुपर कंप्यूटर, मिनी कंप्यूटर, मेन फ्रेम, माइक्रो और डेक्स्टॉप कंप्यूटर तब से पहले हम लास्ट वाले को डिसकस करते हैं डेक्स्टॉप कंप्यूटर आपके ऐसे कंप्यूटर होते हैं जो आपके घरों में रखे हुए हैं जो आपके डेक्स्टॉ कंप्यूटर गर्रों में कंप्यूटर रखी है उनसे अदिक पाम सब्सक्राइब यह वह सब्सक्राइब खुल्दा होती है यह तो होते ही पर पैसे की बात करें ना तो नॉर्मल कम्प्यूटरों से अरिद्रे में महघेली होती है तो इसकी बड़े बड़े फिल्डॉं में रखे जाते हैं जैसे कोई आपका रेसर्च चल रहा है कहीं आपकी बड़ी और जेशन है जहां किसी सुपूटर से तो क्या होती है अधिक गतीवाले और अधिक स्पीड वाले क्या कहलाते हैं आपके माइक्रो मिनी कम्प्यूटर कहलाते है में इसे कम्प्यूटर होते हैं जिसमें एक मुख्य कम्प्यूटर को डेजाइन किया जाता है उसी मुख्य कम्प्यूटर से बांती सब कम्प्यूटर को क्या कर दिया जाता है जो भी जानकारी उपस्थेथ है उस मेन olur मतलब जो भी जानकारी उपस्तित होगी वो किसे भी मेन फ्रेम कम्प्यूटर पर और उसी मेन फ्रेम कम्प्यूटर से जोड़े या जानकारी देगा क्या कव्यइंक है माइक्रो एस computer रखा आपने Laureen को ले जा सकती है या suitcase, brief case में रखा आपने और उनको ले जा सकते हैं, ठीक हैं, laptop, palm top, notebook, macbook, या आपने tablet, यह सब इसके example होते हैं, computer तीन परकार पर divide किया गया है, mechanism के आधार पर, उद्देश के आधार पर, और आकार के आधार पर, mechanism के आधार पर क्या है, तीन परकार के analog, digital और hybrid, उद्देश के आधार पर दो परकार के general और super, आकार के आधार पर, general और spatial, तीक है, mainframe computer, micro computer, desktop computer, ठीक है, खईबार paper में question पूछा जाता है, हमारे घरों में राती है computer कौन से क्यलाती है, desktop, ऐसे computer जिनको किसी business काम करने के लिए बनाया गया हो, super, special purpose computer, ठीक है, ऐसे computer जिनमें analog और digital दौनों का mixture हो, hybrid computer, ठीक है, ऐसे computer जिनको हम एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर सुगमता से ले जा सके, तो आज के आपके topic में computer कितने प्रकार के होते हैं, उनको कितने प्रकार से classify किया गया है, आकार के आदार पे, उत्देश के आदार पे, या कार्ण करनादी के आदार पे, यह हमने देख लिया है, इसके बाद हमारा next topic क्या आएगा, development of computer system, ठीक है, computer system का आपका आविशकार क कैसे कैसे developed हुए, वो हम अपनी next class में क्या करेंगे पढ़ने हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon प्रेस कीजिए latest technology वीडियो सबसे पहले देखने के लिए